नमस्कार, आप देख रहे हैं ASIAN PATRIKA। अयोध्या में राम मंदिर बनने का रास्ता साफ हो चुका है। देश की सबसे बड़ी अदालत ने सबसे बड़े फैसले में अयोध्या की विवादित जमीन पर रामलला विराजमान का हक माना है, जबकि मुस्लिम पक्ष को अयोध्या में ही पाँच एकड़ जमीन देने का आदेश दिया गया है। चीफ जस्टिस रंजन गोगोई की अध्यक्षता वाली पाँच जजों की विशेष बेंच ने सर्वसम्मति से यह फैसला सुनाया है। आइए आपको बताते हैं अयोध्या वर्डिक्ट की कुछ खास बातें। विवादित भूमि पर मंदिर निर्माण के लिए केंद्र सरकार एक ट्रस्ट बनाएगी। इसके लिए तीन महीने के भीतर नियम बनाए जाएँगे। यह जमीन अभी केंद्र सरकार के पास रहेगी, जिसे बाद में ट्रस्ट को दिया जाएगा। रामलला को मिली विवादित जमीन मुस्लिमों को मस्जिद बनाने के लिए वैकल्पिक जमीन दिए जाएँगे। यह जमीन सुन्नी वक्फ बोर्ड को दी जाएगी। पाँच जजों वाली बेंच ने यह स्पष्ट कर दिया है कि मुसलमानों ने आंतरिक आंगन के अंदर प्रार्थना की है और हिंदुओं ने बाहरी आंगन में प्रार्थना की है, जिस तर्ज पर सारे सबूतों को मानते हुए यह जमीन रामलला विराजमान के हक में दी गई है। वहीं दूसरे दिग्गज नेताओं का यह भी कहना है, जिसमें असदुद्दीन ओवैसी का नाम शामिल है, कि यह फैसला सबूतों के आधार पर नहीं बल्कि आस्था के आधार पर सुनाया गया है।